और कल स्पेशली अगर मैं टीम तेज की बात करना चाहता हूँ, उन्होंने क्या मुकाबला निकाला था? इन दोनों टीम्स की फाइट्स में थोड़ा सा इंतज़ार देखने को मिलेगा तीनों टीम्स की फाइट्स में, लेकिन कारूनाडु के ऊपर टीम iQOOSoul के प्लेयर्स का पुश आता हुआ दिखाई दे सकता है। पहले एक प्लेयर डाउन है स्टोन बीच में एलिमिनेशन कंफर्म है ना, उसके बाद में देख लीजिए मानक की तरफ़ से बैट का भी नॉक देखने को मिल चुका है। और अब रेडियन एक आखिरी एंड लास्ट उम्मीद है एंड iQOOSoul का ये कमबैक बहुत बेहतरीन पहली फाइट और कितना खूबसूरत रिज़ल्ट दिखा दिखा चुका है कि भाई एक भी प्लेयर का एलिमिनेशन इस फाइट में नहीं हुआ है। एक्चुअली में जो टीम फिनिश ऑफ़ हुई है कारूनाडु की, वो इस ड्रॉप के आसपास में उतरी हुई थी। ये तो अपार्टमेंट्स के पास उतरे थे और यहाँ पे आके इनको फिनिश ऑफ़ किया। देखते कि और कितने फिनिशर्स यहाँ पे निकाल पाएँगी और वापस से वापस से वो गॉडल लोल्स के साथ फाइट्स हो सकती थी। टीम iQOOSoul आपको दिखाई दे रही है, चार फिनिशर्स निकाल के अपने चारों प्लेयर्स के साथ जोन के अंदर एंटर करने की कोशिश की जाएगी। फ़र्स्ट जोन यहाँ पे एलिमिनेट हो चुका है, सेकंड जोन आपको बनता हुआ दिखाई दे रहा है। चौदह टीम्स एंड फोर्टी प्लेयर्स यहाँ पे लाइव, लेकिन आप टीम नंबर ट्वेंटी गुरु आरटी की पहुँच चुकी है उनके पास में। क्या इन दोनों टीम्स के बीच में फाइट हमें देखने को मिल सकती है? जोन के बाहर अगर मैं बात करना चाहता हूँ, वो जो रणनीतियाँ है टीम iQOOSoul की, वो अभी भी आपको कंटिन्यू होती हुई दिखाई दे रही है। अगर आप देखोगे तो मुझे लगा था कि iQOOSoul यहाँ से जोन के अंदर पहुँचने की कोशिश करेगी, बट इन्होंने आके बाहर फाइट लेने का डिसीजन ले लिया। मैं तो कह रहा हूँ कि भाई जोन के अंदर जाने के बारे में सोच लेना चाहिए। और आप देख लीजिए नकुल के सामने पहुँचे एक प्लेयर, नकुल यहाँ पे नॉकडाउन किए गए डार्क लॉर्ड की तरफ़ से, लेकिन दूसरे ही पल यहाँ पे यश का भी नॉकडाउन हमें देखने को मिल चुका है। दोनों टीम्स के बीच में यहाँ पे फाइट्स जो है ना वो व्हीकल से ही ज़्यादा हो रही थी। और ये देख लीजिए iQOOSoul ने फोर मिरेकल की टीम को कंप्लीटली फिनिश ऑफ़ करके इस मैच से बाहर भेज दिया है। स्टार्टिंग में जब नकुल डाउन हुए तो मुझे लगा था कि शायद थोड़ा दबदबा बन सकता है उनका इस टीम के ऊपर, लेकिन नहीं, iQOOSoul ने बहुत बेहतरीन तरीके से उस टीम को क्लियर आउट किया। और भाई ये सेटअप इतना कैसे चिंदी हो सकता है भाई, मतलब इतना पैसा डालने के बाद हाउ हाउ इट्स पॉसिबल. अब लेफ़्ट हैंड साइड से टीम्स यहाँ पे धीरे धीरे जोन के अंदर जाने की कोशिश करी और फाइट्स यहाँ पे टीम देशवाल वर्सेस देख लीजिए टीम नंबर एट के बीच में शुरू हो चुकी है। गेम साउंड बाद में देख लेंगे, ग्लिच हुआ समथिंग। न्यूमेनिक्स फॉरएवर वर्सेस टीम iQOOSoul की फाइट्स यहाँ पे शुरू। एक प्लेयर नहीं, दो प्लेयर नहीं, तीन प्लेयर यहाँ पे iQOOSoul के डाउन हो चुके हैं। एंड लास्ट प्लेयर यहाँ पे मान्या लाइव दिखाई दे रहे बारह फिनिशर्स फ़िलहाल के लिए ये टीम अपने खाते में दर्ज कर चुके हैं और धीरे धीरे करके जोन के अंदर निकलने की कोशिश करेंगे। लेफ़्ट हैंड साइड में जाएँगे ज़रूर, वहाँ पे दो teams already. Left hand side में गटका के पास देख लीजिए टीम तेज ने वीएक्सटी को कंप्लीटली फिनिश ऑफ़ कर दिया। और इसी दोनों टीम्स की फाइट्स के दौरान अगर मैं iQOOSoul की बात करना चाहता हूँ, वो देख लीजिए गॉड लोल्स के करीब पहुँच चुके हैं। कभी भी वाटर सिटी के पास आके फाइट्स नहीं लेने की कोशिश करते, रोजोक में मानता हूँ कि फाइट्स यहाँ पे होती है, लेकिन ये फिर फार्म वगैरह के एरियाज की तरफ़ निकल जाते हैं शेल्टर के पास। और आप देख लीजिए, ओ हो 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 वेयर हाउस के अंदर से निकले, बाहर निकले, एक प्लेयर यहाँ पे बैठे हुए ज़रूर है। अगर मैं यश की बात करना चाहता हूँ और अब बाकी के तीनों प्लेयर्स की भी एंट्री यहाँ पे हो चुकी है और अब फाइनली यश का नॉकडाउन देखने को मिलेगा, सौम्य की तरफ़ से डाउन किया जाएगा। और अब एक और प्लेयर यहाँ पे मान्य की तरफ़ से घुटनों पे डाले जाएँगे जो कि S P A X T what N R N. एक आखिरी एंड लास्ट कड़ी, एक उल्टी साँसें गिनते हुए दिखाई दे रहे और पानी में बचना इतना आसान नहीं है। बाकी के तीनों प्लेयर्स की बात करना चाहता हूँ, उनका एलिमिनेशन तो यहाँ पे कंफर्म होने वाला है। और अब आर्यन।
नीचे पानी में दिखाई दे रहे और प्रहार स्किप्स का उससे बच पाना बहुत मुश्किल था, मैंने पहले ही कहा। पाँच फिनिशेस इन्होंने निकाले ज़रूर है। चारों के चारों प्लेयर्स यहाँ पे इनके अलाइव दिखाई दे सकते हैं। जोन के अंदर जाना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप देखोगे पाँच फिनिशेस टोटल ये निकाल चुके हैं। थोड़ा सा एग्रेशन मोमेंट ज़रूर इस टीम ने दिखाया था जब रोजो के पास वहाँ पे एसबीए की टीम को ऊपर पुश किया गया था, लेकिन अब आईएनटी पुश करने की वहाँ पे कोशिश करेंगे, क्या फाइट्स यहाँ पे हो सकते होने वाली तो है शायद। टीम iQOOSoul ने भी पुश सोच लिया कि भाई तुम थोड़ा सा दो कदम आगे बढ़ा रहे हो तो हम भी दो कदम आपके ऊपर आगे बढ़ा देते हैं और आपके प्लेयर के ऊपर पुश करके आपके प्लेयर को नॉक डाउन करेंगे, तब आपको दिमाग आने वाला है। और फाइनली तीन मात्र प्लेयर बचे हुए ज़रूर है। किसी ने कहा कि भाई बाहर निकलने से क्या होगा? तो आवाज़ आई कि बाहर निकलो तो सही, आपका कहीं ना कहीं अपॉर्चुनिटी जो है वो इंतज़ार करिए और iQOOSoul के लिए वही चीज़ हो रही है, वो कहीं ना कहीं तब्दील हो चुके हैं आठ फिनिशेस में। अब बिखर के खेलने की कोशिश इस टीम के द्वारा की जा सकती है और एक भी प्लेयर अब तक यहाँ पे iQOOSoul के एलिमिनेट नहीं हुए। राइट हैंड साइड में सीजा एंड गॉडिल लोल्स एंड iQOOSoul का स्क्रीम्स के अंदर एक अलग ही रिश्ता है। अपार्टमेंट्स एंड वाटर सिटी का, उसके बाद अगर आप देखोगे, अब मिल्टा के पास ये दोनों टीम्स दिखाई दे रही है। फाइट्स यहाँ पे किसी भी वक्त इनिशिएट हो सकती है और इसी दौरान ओ एंड जैसे कि मैंने कहा था कि मिल्टा के पास ही खत्म होने वाले सोल ने एक और नॉक निकाला, एक और फिनिश ऑफ़ उनके खाते में दर्ज। और iQOOSoul के दो प्लेयर सौम्य को अगर आप देखोगे पहुँच चुके हैं इनके पास में। रोनी भी वहीं पे है सौम्य के साथ एंड माने एंड स्किप्स दोनों के दोनों एक साथ में। और चलिए अब माने का प्रहार गॉडे लोल्स के वहाँ पे क्रीम जोन के ऊपर डाउन करते ही विद इन द सेकंड्स उनका फिनिश ऑफ़ कंफर्म किया गया एंड ब्लैकबेरी की भी पोजीशन रिवील हो चुकी है। प्लेयर मारी को भी मार दिया जाएगा, मात दिया जाएगा, हरा दिया जाएगा और पूरी की पूरी टीम are को वहाँ पे फिनिश ऑफ़ हुई। और अब iQOOSoul धीरे धीरे बाकी सारी टीम्स के ऊपर पुश करने की कोशिश करी और आज की जो फाइट्स हुई, तेरह फिनिशेस देख लीजिए, ये टीम अपने खाते में दर्ज कर चुका है। और क्या आउटस्टैंडिंग मुकाबला, पहली फाइट से इन्होंने दर्शा दिया था कि आज ये क्या करने वाले हैं और कैसे खेलने वाले इस लॉबी में। कमला बॉय अपनी जगह बनाने की कोशिश कर रहे हैं एंड रॉनी पहुँच चुके हैं वो टीम राइवल एपेक्स के वाइपर के सामने नॉकडाउन सौम्य की तरफ़ से उनका देखने को मिला और टीम 16 जो टीएमजी की यहाँ पे पहुँची है, उनके पास तो सिर्फ़ दो प्लेयर्स हैं। एंड एक टू we four की फाइट इन दोनों टीम्स के बीच में होने वाली। पाशा भाई अपने आप को वहाँ पे छुपा के बचा के रखे हुए हैं, मुझे नहीं लग रहा कि उनकी पोजीशन के बारे में पता है। राइवल एपेक्स इस मैच से बाहर मान्या नॉकडाउन हो चुके हैं एंड रैम्बो जो बचे हुए थे उनका भी एलिमिनेशन कंफर्म। चलिए एक प्लेयर यहाँ पे लेफ़्ट हैंड साइड में स्केलेटन डैमेज में दिखाई दे रहे फिनिश ऑफ़ होंगे पूरी की पूरी टीम टीएमजी फिनिश ऑफ़ होने रॉनी के साथ एक वन we one की फाइट स्किप्स यहाँ पे पीछे से आएँगे। एंड फाइनली एलिमिनेशंस तो मुझे लगता है स्केलेटन को वहाँ पे कंफर्म होने वाला है। बचने के चांसेस ना के बराबर थे। रॉनी ने स्किप्स को बुलाया, काम वहाँ पे तमाम किया। फ्रैंकलिन का एलिमिनेशन। अगर आप लोगों ने अब तक लाइक नहीं मारा तो प्लीज लाइक कीजिए, अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए, और अगर आप लोगों ने अब तक मिस्टर नूब का चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको भी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि चैट में मैंने उनसे लिंक दे दी है। दो प्लेयर्स यहाँ पे डैमेज दिखाई दे रहे हैं, एक तो नॉकडाउन हो चुका है और अब रॉनी को आगे बढ़ना पड़ेगा। स्किप्स की बात करना चाहता हूँ, डैमेज थे जोन की वजह से उनका भी हमें नॉक देखने को मिल चुका है। और अब एक वन we one की fight and gravity as finish off confirm, मैंने कहा था दिक्कत दे और देख लीजिए अब यहाँ पे रोनी का भी एलिमिनेशन कंफर्म पता ही नहीं था कि वो प्लेयर कहाँ पे बैठा हुआ है लेफ़्ट से प्रहार हो रहा है तो अपने आप को कहाँ बचाएँगे राइट में ही ना। लेकिन वो कास्टर ने तब मारा।
लेकिन वो काफ़ी नहीं था सर्वाइवल के लिए।
जी हाँ, बिल्कुल टीम शैडो ने आसानी से एक पूरी टीम को बाहर किया बट मॉडेक्स रिवेंज iQOOSoul के मान्या को बाहर करते हुए शमशीर से प्रहार किया। जी हाँ, नाइफ से कंफर्मेशन आया। टीम iQOOSoul ने अपने पहले प्लेयर को गवा दिया। मॉडेक्स क्या अब एक 4v3 के बैटल को आसानी से अपने नाम करेगी?
हम्म।
यार नेट डालने की वो तैयारी करना चाहेंगे। नोवा की बात करें तो वो भी अपने एंगल्स को होल्ड करके बैठे हुए हैं कि शायद कोई मौका मिले और उस समय पे अपनी टीम के लिए वैल्यू निकाली जाए। बट दोनों ही टीम हालाँकि हेलमेट के रूप में लेवल वन का हेलमेट रहेगा, ये ज़रूर चिंताओं का विषय हो सकता है। बट ये नेड बहुत ज़्यादा इंपैक्ट दे चुका है। सौम्य सही समय पे अपनी दिशाओं में बदलाव तो किया, बट जिस जगह पर है एक गोली का कनेक्शन सौम्य के लिए दिक्कतें बढ़ा सकता है, बैगर बढ़ा सकता है। बट रॉनी जो कवर देने आए थे उन्हें डाउन किया गया और अब शायद सौम्य उन्हें भी घुटनों पे लाया जाएगा। नकुल वो अकेले बचे हुए, बट ये अकेला player, oh my God, Nakul सामने वाली टीम को पूरे तरीके से व्याकुल करते हुए और इसी के साथ मॉडेक्स रिवेंज।
कैंप अल्फ़ा की तरफ़ उतर चुकी है, देख लीजिए टीम iQOOSoul के प्लेयर और रोनी मान्या सौम्या नकुल चारों के चारों प्लेयर्स दिखाई दे रहे हैं। और इनके साथ में टीम नंबर सिक्सटीन ए भी उतर चुकी है और एक प्लेयर यहाँ पे मान्या डाउन प्रधान की तरफ़ से एलिमिनेशन कंफर्म तीन टीम यहाँ पे उतरी हुई है। अगर आप टीम नंबर 24 को देखोगे देसवाल के प्लेयर्स भी हमें देखने को मिलते हुए दिखाई दे रहे ओ माय गॉड लेकिन iQOOSoul क्या अपनी टीम को यहाँ से बचा के निकाल पाएँगे? ये भी तो अपने आप में एक सवाल है। एंड लेफ़्ट हैंड साइड में देख लीजिए स्लग बॉय भी हमें दिखाई दे रहे हैं team number 11 right hand side से ओमेगा भी आने की कोशिश करेंगे। नकुल की बात करना चाहता हूँ धीरे धीरे राइट से निकलने की आगे कोशिश कर रहे हैं और ओमेगा जिस तरीके से आए हैं, सौम्य के बारे में पता चल जाएगा मे बी जल्दी, या फिर मे बी सौम्य की तरफ़ से ओमेगा को नॉकडाउन किया जो तरीके से जंप कर रहे हैं, जिस तरीके से पुश करने की कोशिश कर रहे हैं नॉकडाउन इनका संपन्न होने ही वाला है और फाइनली डाउन करते ही ओमेगा को एलिमिनेशन कंफर्म किया गया। किल फ़ील्ड को देख लीजिए। लेट अपडेट हमें देखने को मिलता हुआ दिखाई दे रहा है। अभी भी कुछ अपडेट नहीं है। बंदा नॉक हुआ, बंदा फिनिश ऑफ़ हो गया और नकुल ने डाउन किया एंड नकुल की तरफ़ से एलिमिनेशन हुआ। बट हाँ कुछ तो यहाँ पे डाला गया और इसी दौरान अब रोनी जो है वो धीरे धीरे आगे बढ़ने की कोशिश करेंगे एंड सौम्य को देख लीजिए, वो आगे बढ़े। राइट हैंड साइड से रोनी ने एक नॉक वहाँ पे वरदान का निकाला ज़रूर, लेकिन दूसरे ही क्षण प्लेयर्स डाउन लेकिन एट लास्ट रोनी ने दो फिनिशर्स निकाले एंड इनके भी दो प्लेयर का एलिमिनेशन हो चुका है और स्लग बॉय पुश कर चुके हैं, क्योंकि जोखिम भरा है ये फाइट और जब एक प्लेयर यहाँ पे डाउन हो चुका है आपका नौ के पोजीशन में दो प्लेयर्स फिनिश ऑफ़ हो चुके हैं एंड अगर आप रोनी को देखोगे, एक भी फ़र्स्ट एड्स नहीं है इनके पास।